को यज़िए क्विस्फैने की पार्टिकल से 9 बशेफ्ट एंट्रोय रीडीन पर सेकंड में क्या लिजुस्ऩी थे यू तो अज़्कशन अच्वाइशन करता है मिल्हूरा कौन-कौन सा AC and AT AC होता है radial या centripetal acceleration जिसका value लोग लिखते हैं omega square r या फिर v square r और इसका direction होता है towards the center दूसरा acceleration होता है tangential acceleration जिसका direction होता है towards the tangent ठीक है लेकिन AC तो हमेशा रहेगा circular motion में AT हो भी सकता और नहीं भी हो सकता 80 तब होगा जब speed change करेगा मतलब जैसे 3 से घूम रहा था फिर 4 से घूमने लगे फिर 5 से 80 तब होता है जब speed में change हो velocity तो हमेशा ही change होता है circular motion में direction fix होता है क्या velocity fix होने का बात तो है ही नहीं लेकिन उसका magnitude fix हो भी सकता और अगर magnitude fix है speed constant है तो 80 नहीं होगा और अगर magnitude change कर रहा है तो speed change हो रहा है तब 80 रहेगा यहां पर केवल AC है जो किदर है center की तरफ speed change होने का कोई बात हुआ यहां तो यहां पर तुमारा जो acceleration है वो केवल और केवल किस तरफ है center की तरफ जो कितना होता है AC equal to omega square r omega square कितना दिया हो है 2 तो 2 का square into radius कितना है 3 3 दुनी 6 6 दुनी 12 तो यह 12 आ गिया क्या इसका 2 component होगा एक इधर और एक अगर यह 60 है तो यह भी तो 60 होगा तो इधर वाला component हो जागा AC cos 60 और इधर वाला component हो जागा AC sin 60 that means acceleration centipetal को दो पार्ट में लिख सकते है एक लिख सकते है AC cos 60 किदर minus x axis में और दूसरा लिख सकते है हम लोग AC sin 60 किदर minus j में AC का value कितना दिया हो है 12 cos 60 कितना होता है 1 by 2 तो यह minus 6i हो जाएगा और यह minus AC का value 12 sin 60 root 3 by 2 तो 6 root 3 j क्या कौन सा option आएगा 1st option